बर्गर बनानी के लिए हमने लिया है बर्गर बन यह हमने बॉयल आलो लिया है इसे पहले हमने बॉयल करके और इसका छिलका हटा लिया है आप आलो का क्वांटिटी अपने अनुसार कम या ज्यादा कर सकते हैं बर्गर मसाला तयार करने के लिए हम देख लेते हैं क्या क्या चीच चाहिए हमने लिया है बंद गोवी इसे हमने स्लाइसेज में काट लिया है हरी मिर्च हमने तीन लिया है, इसे भी स्लाइसेज में काट लिया है तीन प्याज को हमने बारिक काट लिया है अद्रफ लेसुन का पेश्ट लिया है हमने दो टमाटर को हमने बारिक काट लिया है और हमने 100 गराम पनीर लिया है, इसका छोटे छोटे टूप पनीर आप्सिनल है और हम मसाला फ्राई करने के लिए रिफाइन ओयल लिए है मसाले में चाहिए हमें पाव भाजी मसाला ये दो बड़े चमच है नमक स्वाध अनुसार एक छोटे चमच लाजमीट पॉडर आधे छोटे चमच हल्दी पॉडर बर्गर बन को सेखने के लिए हमने लिया है बटर बर्गर को डेकुरेट करने के लिए हमें किन किन इंग्रीडियन के ज़रूरत पड़ेगी हम देख लेते हैं हमने लिया है सरकल सेफ में टमाटर ये दो टमाटर को हमने सरकल सेफ में काट लिया है ये दो प्याज है इसे भी हमने सरकल सिफ में काटके एक एक प्याज के स्लाइसेज निकाल लिए हैं और हमें स्लाइसेज में काटा हुआ बंद वो भी चाहिए और हरी मेट चाहिए सोस में चाहिए हमें टमैटो सोस, भेज मैयोनीज और चिली सोस भेज में वनिज हम ये ब्रैंड का यूज़ करेंगे अगर आपके पास जो भी हो उसे यूज़ करें चलिए हम बर्गर बनाने श्टार्ट करते हैं पहले हम आलू को गरेट करेंगे आलू गरेट करने से हमारा आलू में कोई लॉंज नहीं रहता है इसलिए हम great करते हैं ये देखिए हमने पूरे आलू को great कर लिया है अच्छे से अब हम burger बनाना इस्टार्ट करते हैं पहले हम burger का masala तयार करेंगे कडाही हमारा घरम हो गया है अब इसमें हम refine oil डाल देंगे आयल हमारा गरम हो गया है, पहले हम पनीर को फ्राई करके निकाल लेंगे, यह देखिए हमारा पनीर गोल्डेन ब्राउं हो गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे, इसमें हम हरा मिर्च और अध्रफ लासुन का पेश्ट दालेंगे, यह देखिए हमारा हरा मिर्च और अध्रफ लासुन का पेश्ट गोल्डेन ब्राउं हो गया है, अब हम इसमें प्याज दालेंगे, हम दो मिनट तक इसे पपाएंगे, प्याज को हम दो मिनट तक प्राई करेंगे, दो मिनट हो गया है, प्याज हमारा प्राई हो गया है, अब इसमें हम बंद हो भी डाल देंगे, इसे भी दो मिनट तक प्राई करेंगे, दो मिनट हो गया है, अच्छे से प्राई हो गया है, अब इसमें हम कटे हुए टमाटर डाल देंगे, इसे भी दो से तीन मिनट तक अच्छे से प्राई करेंगे, दो मिनट हो गया है, अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमुद डाल देंगे, हमारा जो भी सब्जी अच्छे से नहीं सॉक्ट हुआ है, वो अच्छे से हो जाए, यह देखिए एक मिनट हो गया है, हमारा अच्छे से सारा सब्जी सॉक्ट हो गया है, अब हम इसमें यह जो मसाले निकाल के रखे थे वो सारे डाल देंगे, इसे अच्छे से चला ले, यह कि देखे हमने अच्छे चछा लिया है अब इसे एक से दो मिनट जब मसाले को फ्राइक कर लेंगे मीडियम प्लेंप में अए अब इसमें हम जो ग्रेट किए थै अलू यह डालेंगे अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए हमने आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है यह हमारा बर्गर का मसाला बनके तयार हो गया है अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे किसी बर्गर में निकाल लेते हैं यह देखिए हमने आलू मसाला को एक बॉल में निकाल लिया है अब उपर से हम इसके पनिय डाल देंगे इसे थोड़ थोड़ा मिला लें अब हम बन को बीच से कट करेंगे यह देखिए बिल्कुल इसी तरह से सारे को हम कट कर लेंगे यह देखिए हमने सारे को कट कर लिया है अब हम इसे सेख लेंगे अब हम एक नॉन्स्टिक तवा गैस पर रखेंगे और इसे गरम होने दें मारा तवा अच्छे से गरम हो गया है अब इस पे हम बटर डालेंगे क्लेम को हम एक दम लो रखेंगे और इस पे अब उल्टा करके बन को रख देंगे और दोनों तरफ से अच्छे से से शेख लेंगे यह देखिए बिल्कुल हम ऐसे ही दोनों साइट से अच्छे से शेख लेंगे यह देखिए हमआरा हो गया है अब हम सारा को ऐसी मेडिियम फ्लेम पे शेख लेंगे हमने सारे कौन को अच्छे से शेख लिया है पहले हम दो बन का बर्गर बनाएंगे चलिए हम बन को टेकौरेट करते हैं, पहले हम सारे पे टमेटों सोस लग Александ लगाएंगे चिली सोस लगा देते हैं हमने दोनों सोस लगा दिया है अब भेज मेवनीज लगा देते हैं चारों पर ये देखिए हमने चारों पर भेज मेवनीज लगा दिया है अब हम सिर्फ दो पर जो इसका पीछे वाला पोर्सन है इस पर हम श्ट्रफिंग रखेंगे जो हम बनाए हैं सिर्फ दो ही पर श्ट्रफिंग रखेंगे शारों पर ना रखें यह देखिए हमने दोनों पे श्क्रफिंग रख दिया है अब इस पे हम टेमाटर रखेंगे जो हम सर्कल में काते हैं प्याज रख देते हैं और हम थोड़ा थोड़ा बंद वो भी इस पे डाल देते हैं हर इमेज डाल देते हैं और हम एक एक सर्कल सेप में सिम्ला में चकाते थे यह देखिए हमने अच्छे से रेकुरेट कर लिया है यह देखिए हमारा बर्गर बन के तयार हो गया है बिल्कुल डॉमिनोज जैसा यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में चारो तरफ से अगर हमारा डॉमिनोज जैसा बर्गर का रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें सिस्क्राइब करें बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें